Welcome to study our target. Study our target के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में human body यानी मानव शरीर, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे रिलेटेड सिक्सटी क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, मानव शरीर का कौन सा अंग पुनरुद्भवन को प्रदर्शित करता है? तो देखिए करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, यकृत जो है ये पुनरुद्भवन को प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है, मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है? तो देखिए करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, मस्तिष्क का जो है प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है। बाकी ये तीनों गुर्दा, हृदय और फेफड़ा, तीनों को यहाँ पर जो है प्रत्यारोपण मानव शरीर में किया जा सकता है। तीसरा क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अवशेषी अंग नहीं है? तो देखिए करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, डायफ्राम जो है ये अवशेषी अंग नहीं है। चौथा क्वेश्चन दिया गया है, मनुष्य के आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, लाइसोजाइम एंजाइम की वजह से जो है जीवाणु मर जाते हैं। मनुष्य के आंसू में होता है लाइसोजाइम एंजाइम जिससे जीवाणु मर जाते हैं। पांचवा क्वेश्चन दिया गया है, किसी प्राणी के शरीर के समस्त भार का अधिकांश भाग होता है? तो समस्त भार के अधिकांश भाग जो होता है वो होता है जल। क्या होता है? जल। सबसे ज़्यादा जल होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है? तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, परासरण प्रक्रिया के दौरान श्वस मतलब परासरण प्रक्रिया के दौरान श्वसन में जो है गैसें गैसें रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है। मानव शरीर में अनिवार्य अमीनो अम्ल की संख्या होती है, तो अमीनो अम्ल की जो संख्या होती है अनिवार्य बी यहाँ पर हो जाएगा बीस होती है। मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, तांबा धातु होती है। अगला क्वेश्चन है, एक वयस्क पुष्प एक वयस्क पुरुष के लिए सामान्य हीमोग्लोबिन की मात्रा प्रति सौ एम एल रक्त है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, चौदह पॉइंट पाँच ग्राम। मानव रुधिर का सामान्य तापमान होता है, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, छत्तीस पॉइंट नाइन डिग्री सेल्सियस जो है मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है। आगे बढ़ते हैं, किस शारीरिक प्रक्रम से प्रोथ्रोम्बिन का संबंध है? किस शारीरिक प्रक्रम से प्रोथ्रोम्बिन का संबंध है? करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, रक्त जमाव से। प्रोथ्रोम्बिन का संबंध किससे है? रक्त जमाव से। निम्न में से कौन सा मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण जो है ये गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कथनों में से कौन सा एक सही है? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट है, ये वाला ऑप्शन जो है सही है। फुफ्फुस धमनी के अलावा बाकी सभी धमनियाँ ऑक्सीजन जनित रुधिर ले जाती है, तो यहाँ पर सी करेक्ट है। कंडरा टेंडन जोड़ता है, तो देखिए कंडरा यानी टेंडन जो होता है तो ये जोड़ता है पेशी को हड्डी से। कंडरा टेंडन किसको जोड़ता है? पेशी को हड्डी से, बी हो जाएगा। मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर के उत्तेजना से है? शरीर के उत्तेजना से अधिवृक्क ग्रंथि का संबंध है, ठीक है, सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आदमी के कंठ के किस भाग को अवटु ऊर्ध्वर्ध यानी एडम्स एप्पल कहा जाता है? तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, थायराइड उपास्थि को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। मानव मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तो देखिए मनुष्य का जो मस्तिष्क होता है लगभग तेरह से पचास ग्राम का होता है। आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि है, तो देखिए सबसे लंबी जो अस्थि है वो है उरु अस्थि। उरु अस्थि सबसे लंबी अस्थि है। मुख्यतः किसकी उपस्थिति के कारण मानव शरीर उच्च वायुमंडलीय दाब के अंतर्गत भी बिना कुचला रहता है? तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, कोशिकाओं में तरल की उपस्थिति के कारण मानव शरीर उच्च वायुमंडलीय दाब के अंतर्गत भी बिना कुचला रहता है। सामान्य मानव शरीर का तापक्रम होता है, तो देखिए इसमें नहीं दिया गया है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। सामान्य तापक्रम अंठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फारेनहाइट होता है। फारेनहाइट में यहाँ पर पूछा गया है, सेल्सियस में पूछा जाए सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। आँख के रेटिना की परंपरागत कैमरे के निम्नलिखित में से किस भाग से तुलना की जा सकती है? तो रेटिना की तुलना किससे की जाती है? फिल्म से, फिल्म ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे हो जाएगा अगला क्वेश्चन है, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो रक्त जमने में जो भूमिका होती है कैल्शियम सी ए की भूमिका होती है। मनुष्य में सामान्य निरन रुधिर शर्करा स्तर प्रति सौ एम एल रुधिर होती है, तो देखिए ये होती है अस्सी से सौ एम जी, सी हो जाएगा। अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं, तो देखिए लाल रक्त कणिकाएं संख्या में बढ़ जाएगी, सी हो जाएगा। मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर है एक सौ चालीस से एक सौ अस्सी एम जी है कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर। यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब, तो देखिए उसका रक्तदाब जो है बढ़ेगा, ठीक है, ये हो जाएगा।
मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, दीर्घास्थि में जो है लसिका कोशिकाएं बनती है। मधुसूदनी अंतःस्राव एक है, तो देखिए यह है पेप्टाइड। क्या है? पेप्टाइड, ऑप्शन सी हो जाएगा। मानव शरीर में पैरों की हड्डियां हैं, तो देखिए पैरों की जो हड्डियां हैं वो है फिबुला और टीबिया। फिबुला और टीबिया जो है ये मानव शरीर के पैरों की हड्डी है। गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द क्या है? गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द क्या है? करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, यूट्रस जो है ये इसका वैकल्पिक शब्द है। हीमोग्लोबिन की अधिका अधिकतम बंधुता होती है, तो अधिकतम बंधुता जो होती है ऑक्सीजन के लिए होती है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि सेक्स हार्मोन का स्राव करती है? करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, एड्रिनल ग्रंथि जो सेक्स हार्मोन का स्राव करती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन जठर के बारे में सही नहीं है? गलत कथन बताना है। तो पहला देखिए कि करके पढ़ते हैं, जठर एक अस्थायी आमाशय के रूप में काम करता है, करेक्ट है। जठर के बारे में सत्य है, गलत पूछ बताना है इसमें। जठर खाद्य को आमाशय रस के साथ मिश्रित कर देता है, ये भी करेक्ट है। जठर आमाशय रस में लाइपेज और एमाइलेज स्रावित करता है, ये भी करेक्ट है। जठर खाली होने की दर खाद्य के प्रकार पर निर्भर करती है, देखिए गलत है, तो यहाँ पर गलत पूछा गया था जठर के बारे में, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक अंग वसा का भंजन कर कोलेस्ट्रॉल उत्पन्न करता है? तो देखिए यह है यकृत, बी हो जाएगा। ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मस्तिष्क की गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है। ईसीजी की बात करें कि ईसीजी पूछा जाता है तो हृदय की गतिविधियों की जांच के लिए जो इसका उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा है कि हृदय की ध्वनि के संदर्भ में सही है? हृदय की ध्वनि के, के संदर्भ में सही है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। सामान्य ध्वनियाँ मर मरमरा कहलाती है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। मानव त्वचा का रंग बनता है, तो त्वचा का रंग मेलानिन से बनता है, डी हो जाएगा। यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी है और दूसरे का ओ, तो उसके बच्चे का संभावित रुधिर वर्ग होगा। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, ए या फिर बी होगा। निम्नलिखित में से किस एक जीव में पसलियों की संख्या सबसे अधिक चौबीस है? तो सबसे अधिक चौबीस मानव की है, डी हो जाएगा।
स्तनपायियों में स्वेद ग्रंथियाँ मूलतः संबंधित है, तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ताप नियमन से संबंधित है स्वेद ग्रंथि स्तनपायियों में। मानव हृदय में कक्षा की संख्या है, तो मनुष्य के हृदय में चार कक्षा होते हैं, चार चैम्बर, ऑप्शन ए हो जाएगा। सर्वग्राही कौन से रुधिर वर्ग का होता है? तो देखिए सर्वग्राही जो होता है ये भी रुधिर वर्ग का होता है। इनमें से रक्तदाब का मापक यंत्र कौन सा है? एस्फिग्नो एस्फिग्मोमैनोमीटर, एस्फिग्नोमैनोमीटर जो है ये रक्त दाब का मापक यंत्र है। आयोडीन युक्त हार्मोन है, करेक्ट आंसर ये हो जाएगा थायरॉक्सिन जो आयोडीन युक्त हार्मोन है। मानव में श्वेत रक्त कणों डब्ल्यूबीसी का व्यास होता है लगभग, तो देखिए इसका व्यास होता है zero point zero seven M M होता है डब्ल्यूबीसी का व्यास। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, तो देखिए इसका जो कार्य है वो है ऑक्सीजन का परिवहन, ऑप्शन ए हो जाएगा। जब ब्रेक कार्य करना बंद कर दे तो निम्न में से कौन सा पदार्थ जमा होता है? रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः सामान्यतः उसका रक्तदाब, तो देखिए उस, उसका रक्तदाब जो है घट जाता है, वृद्ध हो जाता है, बुढ़ापा आ जाता है तो उसका रक्तदाब घट जाता है, ठीक है। मानव शरीर में पुच्छ कौन से संरचना में संतुलन होता है? तो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा बृहदांत्रा में। आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में क्षुद्रांत्र के तीन संरचनात्मक भागों की लंबाई का कौन सा सही ह्रासवान क्रम है? तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, पहला शेषनांत्र, मध्यांत और ग्रहणी। आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोन, हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फास्फेट को विनियमित करता है? तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, परावटु हार्मोन जो है ये रक्त कैल्शियम और फास्फेट को विनियमित, विनियमित करता है। मानव शरीर, मानव में शरीर के निम्नलिखित भागों में से किस एक में शुक्राणु डिंब को निषेचित यानी फर्टिलाइज करता है? तो ये डिंबवाहिनी नली में फर्टिलाइज करता है। मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? माड्यूला ऑब्लांगेटा जो है निगरण और, निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है। निम्नलिखित में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है? किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है? यूरिया की उत्पत्ति यकृत का कार्य है।
मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, गैस्ट्रिन जो है ये पाचक एंजाइम नहीं है। ट्रिप्सिन, टायलिन और पेप्सिन तीनों यहाँ पर पाचक एंजाइम है। मानव शरीर में जल का अवशोषण हो सकता है, तो मानव शरीर में जल का अवशोषण जो है ये वृक्क में, वृक्कीय नली नलिका में एक और तीसरा बृहदांत्रा में, दो जगहों पर हो सकता है, तो एक और तीन ऑप्शन बी में दिया गया है। श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क किस भाग में, किस भाग से किया जाता है? तो श्वसन का जो नियंत्रण किया जाता है मेडुला ऑब्लांगेटा से किया जाता है, ठीक है, सी हो जाएगा। हमारे शरीर में मस्तिष्क का कौन सा भाग संवेगात्मक क्रियाओं को नियंत्रित करता है? करेक्ट आंसर ये हो जाएगा हाइपोथैलेमस जो है संवेगात्मक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। मस्तिष्क जिम्मेदार है, तो देखिए मस्तिष्क जो है उपयुक्त तीनों के लिए जिम्मेदार है, सोचने के लिए, हृदय गति नियंत्रण के लिए, शरीर के संतुलन के लिए, ठीक है, तीनों के लिए जिम्मेदार है, डी हो जाएगा। हार्मोन का उदाहरण है, तो ऑक्सीटोसिन जो है ये हार्मोन का उदाहरण है, ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, इस, इसका आंसर आपको कमेंट बताना है, ठीक है, ये आप सभी के लिए है। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एंटी डायूरेटिक हार्मोन है? एंटी डायूरेटिक हार्मोन कौन सा है? इसका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, चैनल पर नया सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।